Hello dear students, welcome to ATP Star the super learning platform. दोस्तों, आप लोगों की पढ़ाई ज़रूर से अच्छे से चल रही होगी और यदि हम बात करें कि प्रीवियस ईयर के पेपर्स देखते हैं तो क्वेश्चन कैसे आते हैं, कहाँ से आते हैं क्वेश्चन, तो क्वेश्चन जो है वो तो NCERT की लाइन से आते हैं। भाई बायो के अंदर तो एकदम लाइन टू लाइन क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, हम इस कोर्स में NCERT को बिल्कुल लाइन टू लाइन उसी तरीके से पढ़ रहे हैं ताकि आप neet एग्जाम में सारे क्वेश्चन कर पाओ, आपको इन्हीं लाइनों से क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। साथ ही यदि आप एक ऐसा कोर्स ढूंढ रहे हैं जहां पर आपको की पॉइंट्स और, अ, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बिल्कुल एनालाइज करते हुए क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, क्या-क्या चीजें आ सकती है और ऐसा बहुत ही शॉर्ट सा और स्वीट सा क्रैश कोर्स यदि आप ढूंढ रहे हैं बच्चों, तो रैंक बूस्टिंग कोर्स जो है यही वो कोर्स है जो आपके काम आएगा। बच्चों 120 आवर में कंप्लीट फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब कुछ, और बच्चों इतना एक्यूट और एक्यूरेट वे में आपको, अ, दिया जाएगा ये, या आप जो है यहाँ पर चीजें पढ़ोगे जिससे कि आपका neet एग्जाम में कोई क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला, ठीक है बच्चों। तो इस कोर्स के रिलेटेड डिटेल जो है वो आप देख पा रहे हो और यहाँ पर बच्चों google form जो है वो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स, अ, के अंदर जो google form है उसे आप जरूर से फो-, फिल कर देना, क्योंकि फर्स्ट 100 स्टूडेंट जो बच्चों उसको ये कोर्स जो है वो बहुत ही कम फी, बहुत ही नॉमिनल फी पे मिलने वाला है। कितना? 1499। ठीक है बच्चों, तो बेस्ट रहेगा आपके लिए यदि आप क्रैश कोर्स ढूंढ रहे हैं 2021 के लिए। ठीक है बच्चों, चलो अब हम आगे, अ, अपने चैप्टर की बात करते हैं कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। बच्चों आज हम पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर the Living World. आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर the Living World. ठीक है बच्चों, the Living World chapter जो है उसे स्टार्ट करते हैं। क्या होता है लिविंग? सबसे पहले कि बच्चों आपने अपने अराउंड बहुत सारे डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म देखे होंगे, इंटरेक्शन होते हुए देखे होंगे, देखे कि नहीं देखे? तो कई बार हम एस्टोनिश होते हैं कि अरे ये इवेंट कैसे हो रहा है, ये डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म कौन से हैं। तो वही जो है बच्चों, वही हमारा लिविंग वर्ल्ड है और उसके बारे में ही हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो माइंड में आएगा आप लोगों के वो होगा कि लिविंग क्या होता है, what is living, living होता क्या है। तो बच्चों जब मैं आपको पूछूंगा कि लिविंग क्या होता है तो आपके माइंड में क्या आ जाएगा? आपके माइंड में आ जाएगा कि, अ, लिविंग वो है जो ग्रो करता है, लिविंग वो है जिसके अंदर रिप्रोडक्शन होता है, लिविंग वो है जो किसी पर्टिकुलर, अ, स्टिमुलस के लिए रेस्पॉन्स करता है। तो ये क्या है? ये तो कैरेक्टरिस्टिक है। ये क्या है? ये कैरेक्टरिस्टिक है किसके? लिविंग के। लिविंग को हम कैसे डिफाइन करेंगे? मैं ऐसे बोल सकता हूं कि लिविंग वो है जिसमें ये कैरेक्टरिस्टिक है। यानी ऐसा बोलते हैं क्या कि living organism is the one who performs all the life processes, metabolic activities, it show characteristic like growth, consciousness, self organisation, self regulation. उसे हम क्या बोल देंगे? उसे हम लिविंग बोल देंगे।
बच्चों, क्या लिविंग और लिविंग ऑर्गेनिज्म में भी कोई डिफरेंस है क्या? क्या लिविंग और लिविंग ऑर्गेनिज्म अलग-अलग होते हैं क्या? एग्जाम्पल से समझते हैं। मैं यदि आपको पूछूं कि एक अमीबा है, ठीक है, एक अमीबा लिया हमने और एक ह्यूमन की बॉडी के अंदर डब्ल्यूबीसी है, एक अमीबा है और एक डब्ल्यूबीसी है, और मैं पूछ रहा हूं कि बताओ क्या दोनों लिविंग है क्या? आप क्या बोलोगे? यस, दोनों लिविंग है, अमीबा भी लिविंग है और डब्ल्यूबीसी भी लिविंग है। लेकिन मैं यदि आपको यह पूछूं क्या दोनों लिविंग ऑर्गेनिज्म है क्या, क्या बोलोगे? क्या दोनों लिविंग ऑर्गेनिज्म है क्या? नहीं। अब यहां पर ये दोनों लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपको पता है अमीबा एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, लेकिन डब्ल्यूबीसी तो बॉडी के अंदर होता है, यानी that is not a living organism. तो लिविंग ऑर्गेनिज्म को हम कैसे डिफाइन करेंगे? लिविंग ऑर्गेनिज्म को हम डिफाइन करेंगे, living organism is the one who performs all the life processes, metabolic activities, show the characteristic of living organism and, and show independent existence in nature. यानी नेचर के अंदर इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करता है। अब ये इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस की क्या बात हो गई यहां पर? बच्चों, जो नेचर में अपना शेल्टर ढूंढ सकता है, अपने लिए फूड ढूंढ सकता है, ठीक है, अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए जो भी चीज़ें उसको चाहिए वो इंडिपेंडेंटली वो क्या कर रहा है, वो आ, कोई आर्टिफिशियली उसे प्रोवाइड नहीं कर रहा, वो नेचर में खुद से फाइंड आउट करता है और इस तरीके से सर्वाइव कर पाता है। तो उसे हम क्या बोल देंगे? लिविंग ऑर्गेनिज्म। और यही रीजन था कि अमीबा को हमने लिविंग ऑर्गेनिज्म बोल दिया, लेकिन एक डब्ल्यूबीसी को हमने लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं बोला। क्लियर हो गई बात? चलो, तो ये तो बेसिक बात हो गई व्हाट इज लिविंग वाली। अब हमने देखा कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, जैसे, जैसे हम बोल सकते हैं ग्रोथ, कौन से कैरेक्टरिस्टिक फीचर है? तो बच्चों लिविंग ऑर्गेनिज्म कौन होता है? लिविंग ऑर्गेनिज्म वो होता है जो कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर शो कर रहा है। कौन से characteristic feature? Like growth, reproduction, metabolism, metabolism, consciousness, ठीक है, ऐसे कुछ फीचर्स जो हैं वो शो कर रहा है। इनके अलावा यदि मैं और लिस्ट में ऐड करूं तो cellular organisation, cellular organisation show करेगा, ठीक है। तो ये कुछ फीचर्स हैं जो लिविंग ऑर्गेनिज्म शो कर रहे हैं। इनको हम क्या बोल रहे हैं? इनको बोल रहे हैं हम कैरेक्टरिस्टिक फीचर। क्या बोल रहे हैं? कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स ऑफ लिविंग। समझ गए क्या? तो यहां पर इन कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स जो हैं उनके बारे में एक एक करके हम डिटेल में देखते हैं। सबसे पहले बात कर रहे हैं किसकी? ग्रोथ की। ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रो, क्या ये बात सही है? जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है क्या उन सबके अंदर ग्रोथ देखने को मिलती है? आप देख लो, कोई भी एग्जांपल देख लो, यस, हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म, चाहे आप बैक्टीरिया को देख लो, चाहे आप कोई यूकैरियोटिक सेल को देख लो, अमीबा को देख लो, ह्यूमन को देख लो, प्लांट को देख लो, सबके अंदर ग्रोथ होती है। नहीं, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उन सब में ग्रोथ होती है। तो ग्रोथ का जो ट्विन कैरेक्टर है बच्चों वो क्या होता है? ग्रोथ का ट्विन कैरेक्टर होता है Increase in mass and increase in number of individual. या तो एक सेल या ऑर्गेनिज्म का मास इंक्रीज हो या उनका नंबर इंक्रीज हो, तो उसे हम क्या बोलेंगे कि ये दो ट्विन कैरेक्टर हैं किसके लिए, ग्रोथ के लिए। क्लियर हो गई इतनी बात? चलो अच्छी बात है। देन इसके बाद में, इसके बाद में हम देखते हैं बच्चों कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट बात ग्रोथ के रिलेटेड जो हमारी एनसीईआरटी की बुक में दिया हुआ है। कुछ ऑर्गेनिज्म जो है वो तो through out the life grow करते रहते हैं, थ्रू आउट द लाइफ बड़े होते रहते हैं। कौन है वो? प्लांट्स हैं। एनिमल्स की बात करें तो एनिमल्स की ग्रोथ जो होती है वो एक पर्टिकुलर टाइम तक होती है, एक लिमिटेड टाइम तक ही होती है, यानी एनिमल्स की ग्रोथ जो होती है वो लिमिटेड टाइप की होती है, प्लांट की ग्रोथ जो होती है वो अनलिमिटेड टाइप की होती है। इतनी बात क्लियर हो गई। देन इसके बाद में यदि हम यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में ग्रोथ को समझें तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म लाइक अमीबा है या बैक्टीरिया है, तो उसके अंदर ग्रोथ कैसे होती है बच्चों? जब उसके अंदर हम ग्रोथ को स्टडी करते हैं तो क्या होता है, हमने देखा कि ऑर्गेनिज्म का नंबर बढ़ रहा है, यानी एक कल्चर मीडियम है, वहां पर आपने एक बैक्टीरिया ले लिया और माइक्रोस्कोप से आप उस बैक्टीरिया को देख रहे हो, तो आपने क्या देखा, उस बैक्टीरियल कॉलोनी जो है, बैक्टीरिया का जो कॉलोनी है वो बड़ा हो गया, साइज बड़ा हो गया। एक्चुअल में क्या हुआ, नंबर बढ़ गया बैक्टीरिया का। ऐसे अमीबा के साथ में हो सकता है। यानी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के लिए जब हम ग्रोथ की बात करते हैं तो वहां पे ग्रोथ और रिप्रोडक्शन जो होता है वो क्या होता है, वो म्यूचुअली इंक्लूसिव प्रॉपर्टी होता है। लेकिन, लेकिन जब हम बात करते हैं बच्चों मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की, लाइक हम अपनी खुद की बात कर रहे हैं, ह्यूमन की बात कर रहे हैं, तो ह्यूमन की ग्रोथ जब हम देखते हैं तो क्या देख रहे हैं हम, हमारे अंदर ग्रोथ और रिप्रोडक्शन लिंक तो है, लेकिन क्या होगा, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट होगा, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रॉपर्टी होगी। मतलब क्या, एक बच्चा जो है वो बड़ा हुआ, बड़ा हुआ, बड़ा हुआ, बड़ा हुआ, क्या हुआ, जब वो मैच्योर हो गया तो उसके अंदर रिप्रोडक्टिव डेवलपमेंट हुआ, लेकिन रिप्रोडक्शन होना नहीं होना ये तो क्या है बच्चों, ये तो उसकी एक्सक्लूसिव प्रॉपर्टी है, यानी वो रिप्रोडक्शन कर भी सकता है, वो रिप्रोडक्शन नहीं भी कर सकता है। क्लियर हो गई बात, समझ गए सारी बात, ठीक है। तो यहां पर बच्चों एनसीईआरटी के अंदर आपको क्लियरली लिखा हुआ मिलेगा कि in majority of higher animals and plants growth and reproduction are mutually exclusive event. ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, ठीक है। अब लिविंग के अंदर जो ग्रोथ होता है बच्चों वो कहां से होता है, from inside the body. Living की ग्रोथ कैसे होती है, इंट्रिंसिक होती है। और नॉन लिविंग की ग्रोथ कहां से होती है बच्चों, from outside the body, that is extrinsic. यानी यहां पर आपको मिल रहा है लिखा हुआ क्या कि नॉन लिविंग जो है, नॉन लिविंग जो है आ, उनके अंदर क्या होता है, object also grow, take increase in body mass as a criteria for growth, mountain, boulders, sand mound, इनके अंदर भी ग्रोथ होती है। लेकिन ये ग्रोथ कैसे होगी, एक्सट्रिंसिक होगी। तो क्या ध्यान रखोगे आप, याद रखोगे कि लिविंग के अंदर जो ग्रोथ होती है वो इंट्रिंसिक होती है, यानी इंट्रिंसिक ग्रोथ हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होगी और नॉन लिविंग में नहीं होगी। इंट्रिंसिक ग्रोथ को हम डिफाइनिंग प्रॉपर्टी भी बोलते हैं। अच्छा, अब ये डिफाइनिंग प्रॉपर्टी क्या हो गई, भाई जैसे कैरेक्टरिस्टिक देखा, ग्रोथ देखा, रिप्रोडक्शन देखा, मेटाबॉलिज्म देखा, ठीक है, कॉन्शियसनेस देखा, कैरेक्टरिस्टिक देखा आपने, ठीक है, सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन हुआ, इवोल्यूशन हुआ, इमरजेंस, क्या होगा, वो भी होगा कैरेक्टरिस्टिक फीचर। लेकिन डिफाइनिंग फीचर बच्चों उसको बोलेंगे जो सारे लिविंग में प्रेजेंट है और सारे के सारे नॉन लिविंग में एब्सेंट है। ऐसे फीचर्स को हम क्या बोल देंगे, डिफाइनिंग फीचर बोल देंगे। आई बात समझ में? डिफाइनिंग फीचर क्या होगा, जो सारे लिविंग में प्रेजेंट है, सारे नॉन लिविंग में एब्सेंट है। क्लियर हो गई बात? तो ग्रोथ की बात करें तो ग्रोथ तो नॉन लिविंग में भी दिख रहा है, तो ग्रोथ को हम डिफाइनिंग प्रॉपर्टी बोलेंगे क्या? नहीं, ग्रोथ को हम डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं बोलेंगे, can not be taken as defining property. देख पा रहे हो? ठीक है, लेकिन, लेकिन यदि मैं इंट्रिंसिक ग्रोथ की बात करूं तो यस, उसको हम डिफाइनिंग प्रॉपर्टी की तरह ले सकते हैं। समझ में आ गई क्या बात? तो ये हो गया हमारा ग्रोथ एज अ कैरेक्टरिस्टिक। ठीक है, नेक्स्ट पे आ जाओ। नेक्स्ट हम बात करें बच्चों रिप्रोडक्शन की। रिप्रोडक्शन क्या होता है? अब रिप्रोडक्शन क्या होता है वो तो आप सबको पता है कि अपने जैसे ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करने की जो पावर होती है उसे ही हम रिप्रोडक्शन करते हैं, कहते हैं। Means it is a fundamental process of organism by which the individual organism produces offspring similar to itself. ठीक है, उसे ही हम क्या बोल देते हैं, रिप्रोडक्शन बोल देते हैं। डिफरेंट टाइप्स हो सकता है, एसेक्सुअल हो सकता है, सेक्सुअल हो सकता है। एसेक्सुअल में बाइनरी फिजन है, बडिंग है, फ्रेगमेंटेशन है, उसके बाद रीजनरेशन है, स्पोर्स वगैरह बन सकते हैं, ठीक है, वेजिटेटिव प्रोपिगेशन है। तो there are so many methods of asexual reproduction. ठीक है, ये आप ट्वेल्थ क्लास के फर्स्ट चैप्टर में डिटेल में पढ़ते हो, तो यहाँ पर बहुत ज्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर तो हम क्या देखेंगे बच्चों, यहाँ पर तो हम देखेंगे कि कुछ ऑर्गेनिज्म में हमने क्या देखा कि ग्रोथ और रिप्रोडक्शन जो है वो सिनोनिम्स है। कौन से ऑर्गेनिज्म है वो बताओ, कौन से ऑर्गेनिज्म है जिसके लिए ग्रोथ और रिप्रोडक्शन को सिनोनिम्स बोलोगे? अभी थोड़ी देर पहले जिसके लिए हम उसको म्यूचुअली इंक्लूसिव प्रॉपर्टी बोल रहे थे, है ना, तो किसके लिए बोल दोगे बच्चों बताओ? तो हम जितने भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हैं जो किसके थ्रू डिवाइड कर रहे हैं, बाइनरी फिजन के थ्रू डिवाइड कर रहे हैं, उनके लिए बोल सकते हैं कि growth and reproduction are mutually inclusive property and synonyms also. ठीक है, ठीक है बच्चों, तो उनके लिए हम क्या बोल सकते हैं, यहां पर देख रहे हैं we have already defined growth as equivalent to increase in cell number और mass. Hence we notice that single cell organism, we are not, uh, very clear about the usage of these two term. कौन सा? Growth and reproduction. भाई सिनोनिम है, सेम सेम सही होगा, क्यों? क्योंकि हमने देखा था कि कुछ ऑर्गेनिज्म के लिए ग्रोथ क्या है, सेल का नंबर इंक्रीज होना या ऑर्गेनिज्म का नंबर इंक्रीज हो जाना हो रहा है। ठीक है, चलो बहुत ही अच्छी बात है। तो क्या सारे के सारे ऑर्गेनिज्म जो है वो रिप्रोडक्शन करते हैं क्या? नहीं, सारे ऑर्गेनिज्म रिप्रोडक्शन नहीं करते हैं, कुछ एक्सेप्शन भी है यहाँ पर। ठीक है बच्चों, कौन? स्टेराइल ह्यूमन कपल हुआ, म्यूल, वर्कर हनी बी। तो क्या हम इसे डिफाइनिंग प्रॉपर्टी बोले क्या? नहीं, इसे डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं बोलेंगे। क्यों? क्योंकि डिफाइनिंग प्रॉपर्टी तो सारे लिविंग में होनी चाहिए और सारे नॉन लिविंग में एब्सेंट होनी चाहिए। नेक्स्ट पे आ जाओ।
नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या देख रहे हैं हम? नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक फीचर मेटाबॉलिज्म। क्या होता है मेटाबॉलिज्म? जितना भी बायोकेमिकल रिएक्शन चल रहा है बॉडी के अंदर एंजाइम्स की मीडिएट थ्रू हेल्प, एंजाइम की हेल्प से हो रहा है, उसे ही हम क्या बोल देते हैं? मेटाबॉलिज्म बोल देते हैं। ठीक है, तो मेटाबॉलिज्म जो है बच्चों वो तो हर एक लिविंग में होना चाहिए। मतलब ऐसी प्रॉपर्टी है कि भाई इंटरेक्शन हुआ, इंटरेक्शन हुआ तभी तो क्या हुआ, तभी तो वो प्रॉपर्टी आई है। कौन सी प्रॉपर्टी भाई? लाइफ वाली जितनी भी प्रॉपर्टी है, यानी मेटाबॉलिज्म ही तो है उसके पीछे का मेन फैक्टर जिसकी वजह से लिविंग वाली प्रॉपर्टी, लाइफ वाली प्रॉपर्टी आ रही है। तो सेल के अंदर जितने भी बायोमोलिक्यूल हैं वो क्या कर रहे हैं, हम देखते हैं उसमें से बहुत सारे बायोमोलिक्यूल जो है इंटरेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे से, कुछ रिएक्शंस कर रहे हैं जिन्हें हम बोलते हैं बायोकेमिकल रिएक्शन और metabolism. Sum total of that biochemical reaction metabolism. ठीक है, तो मेटाबॉलिज्म हो सकता है एनाबॉलिज्म, कैटाबॉलिज्म, फॉर्मेटिव है तो एनाबॉलिज्म, डिस्ट्रक्टिव है तो कैटाबॉलिज्म। क्या ये मेटाबॉलिज्म जो है बच्चों, या मेटाबॉलिक रिएक्शन की बात करें तो बॉडी के बाहर भी करवा सकते हैं क्या, इन विट्रो भी करवा सकते हैं क्या? यस। मान लो मैंने क्या किया, किसी एनिमल के स्टमक से मैंने कुछ एंजाइम निकाल लिया, मान लो प्रो, आ, कुछ पेप्सिन एंजाइम निकाल लिया और उस पेप्सिन एंजाइम को यूज करूँ प्रोटीन को डाइजेस्ट करने के लिए, वो आउटसाइड द बॉडी कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? कर सकते हैं। तो क्या हो गया, मेटाबॉलिक रिएक्शन बॉडी के बाहर हो गया। सिंपल सी बात है, मेटाबॉलिक रिएक्शन बॉडी के बाहर हो गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि मेटाबॉलिक रिएक्शन आप बॉडी के बाहर भी करवा सकते हो, समझ गए ना, मेटाबॉलिक रिएक्शन बॉडी के बाहर भी करवा सकते हो। ठीक है, लेकिन उस कंडीशन में क्या हम उसे लिविंग बोलेंगे कि नॉन लिविंग बोलेंगे? यदि मेटाबॉलिक रिएक्शन बॉडी के बाहर हो रहा हो तो क्या उसे हम लिविंग थिंग बोलेंगे कि नॉन लिविंग थिंग बोलेंगे? उसे हम लिविंग नॉन लिविंग में डिवाइड सेग्रीगेट नहीं कर सकते बच्चों, उसे हम लिविंग नॉन लिविंग नहीं बोलेंगे। In test tube is neither living nor non living, living non living. लेकिन वो रिएक्शन जो है बच्चों वो एक living reaction, but surely a living reaction. तो मेटाबॉलिक रिएक्शन या मेटाबॉलिज्म जो है वो कहां पर हो रहा है? मेनली तो वो लिविंग ऑर्गेनिज्म में हो रहा है। क्यों? क्योंकि वो एंजाइम की हेल्प से होता है। ठीक है, और हर एक लिविंग में हो रहा है, नॉन लिविंग में अपने आप से मेटाबॉलिज्म नहीं चल रहा है, अपने आप से नहीं चल रहा है बच्चों। ठीक है, तो क्लियर हो गई बात कि क्या मेटाबॉलिज्म को हम डिफाइनिंग प्रॉपर्टी बोलेंगे? यस, मेटाबॉलिज्म को हम डिफाइनिंग प्रॉपर्टी बोल देंगे। क्लियर हो गई बात? चलो अब इसके बाद में बात करते हैं नेक्स्ट कॉन्शियसनेस की। तो most obvious and technically complicated feature जो है बच्चों वो कॉन्शियसनेस होता है। क्यों? मान लो एक डॉग वहां पर सोया हुआ है, आपको बताना है वो जिंदा है कि मुर्दा है, बिल्कुल स्टिल होकर के पड़ा हुआ है, एकदम स्टिल। अब वो सोया हुआ है या मरा हुआ है पता नहीं पड़ रहा, क्या करोगे? एक बच्चे ने क्या किया, एक पत्थर उठाया और मार दिया जोर से, क्या होगा? यदि वो डॉग उठ के भाग गया, आप बोल दोगे लिविंग है, नहीं कुछ नहीं हो रहा है, कुछ हिल भी नहीं रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा, बोलोगे क्या नॉन लिविंग है। इसका मतलब क्या हुआ कि आपने कोई स्टिमुलस दिया, उस स्टिमुलस के रेस्पॉन्स यदि आ रहा है तो लिविंग है, नहीं आ रहा है तो नॉन लिविंग। तो ऐसे बहुत सारे स्टिमुलस होते हैं, एक ही बात नहीं करूंगा बच्चों, बहुत सारे फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल ऐसे बहुत सारे स्टिमुलस होते हैं जो ऑर्गेनिज्म को मिलते रहते हैं और वो उसके अकॉर्डिंग क्या करता है, रेस्पॉन्स करता है। तो उससे ही हम क्या बोल देते हैं, कॉन्शियसनेस बोल देते हैं। क्लियर हो गई इतनी बात? चलो बहुत ही अच्छी बात है।
तो फिर कॉन्शियसनेस जो है वो तो हर एक ऑर्गेनिज्म जो है वो शो करता है। ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन जो है अपने सराउंडिंग में जो भी कुछ है वहां पर अपनी पोजीशन के बारे में भी अवेयर होता है, यानी नेचर में, इकोसिस्टम में, अपनी या सोसाइटी में अपनी पोजीशन के बारे में भी अवेयरनेस रखता है कि मैं जो भी एक्टिविटी कर रहा हूं उससे क्या इफेक्ट हो रहा है, उन सब के बारे में सोचता है। इसीलिए ह्यूमन जो है बच्चों वो क्या होता है, सेल्फ कॉन्शियसनेस होता है। Human is, human being is the only organism, only organism बच्चों ध्यान रखना, who is aware of himself has self consciousness. तो बच्चों कॉन्शियसनेस तो हर एक ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट है, नॉन लिविंग में नहीं होता है, इसीलिए हम उसे क्या बोलेंगे, इसीलिए हम उसे डिफाइनिंग प्रॉपर्टी बोल देंगे। क्लियर हो गई इतनी बातें? चलो आगे बढ़ जाओ। Then अब इसके बाद में पूछा है कि यदि कोई आ, कोई कोमा में पेशेंट है और वो क्या है, वो लाइफ सपोर्ट के ऊपर है, हार्ट लंग बाईपास मशीन या वेंटिलेटर पे रखा हुआ है, तो हम उसे लिविंग बोलें कि नॉन लिविंग बोलें, बताओ बच्चों। यदि वो उसकी बॉडी के अंदर कॉन्शियसनेस का लेवल मेंटेन्ड है, यदि उसकी बॉडी की ऑटोनॉमिक एक्टिविटी खुद से चल रही होती तब तो हम लिविंग बोलते, लेकिन मान लो वो उसकी बॉडी की एक्टिविटीज नहीं कर पा रहा है, बस बहुत थोड़ी सी एक्टिविटी यदि ब्रेन के अंदर सब मिनिमल या वेजिटेटिव स्टेज के अंदर वो पड़ा हुआ है और हमें उसे अलग से ऑक्सीजन देने की जरूरत पड़ रही है, तो फिर उस कंडीशन में क्या बोलेंगे, पंप करना पड़ रहा है हार्ट को, तो उस कंडीशन में क्या बोलेंगे, उस कंडीशन में हम क्लियरली नहीं बोल सकते कि ये लिविंग है कि नॉन लिविंग है। Neither living nor non living can not be said clearly. Clearly हम नहीं बोल पा रहे हैं कि क्या है वो, ठीक है। कैसे बोल पाएंगे, यदि कॉन्शियसनेस आ जाएगी, यदि मान लो उसकी बॉडी जो है वो हमने वेंटिलेटर पे रखा और रेस्पॉन्ड करने लगे तो लिविंग बोल देंगे, और यदि ब्रेन डेड हो जाएगा तो कंप्लीटली हम उसको डेड डिक्लेयर कर सकते हैं। तो बच्चों यदि आपको ये पूछा जाए कि कोई पर्सन कोमा में है, लाइफ सपोर्ट के ऊपर है और और वो रेस्पॉन्ड नहीं कर पा रहा है, तो हम उसे क्या बोलेंगे, तब हम उसे ना तो लिविंग ना ही नॉन लिविंग बोलेंगे। यदि वो कंडीशन इंप्रूव करता है, यदि पेशेंट की कंडीशन इंप्रूव होती है तो वो लिविंग हो जाएगा, अदरवाइज वो डेड हो जाएगा, ब्रेन डेड वाली कंडीशन, ठीक है। नॉर्मली कई बार हम देखते हैं कि पेशेंट कोमा में है, उसकी ऑटोनॉमिक एक्टिविटी खुद से चल रही है। यदि ऑटोनॉमिक एक्टिविटी खुद से चल रही है इसका मतलब हम उसे लिविंग ही बोलेंगे, ठीक है बच्चों। चलो अब इसके बाद में तो इस तरीके से कॉन्शियसनेस जो है वो डिफाइनिंग प्रॉपर्टी हो जाती है। सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है बच्चों, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होता है सेल का ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, यानी डिफरेंट बायोमोलिक्यूल्स ने मिलकर क्या कर, किया, सेल बनाया, स्ट्रक्चरल भी और फंक्शनली भी, वो इंटरेक्ट भी कर रहे हैं एक दूसरे से, तो उसे बोलते हैं सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन। हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन रहता है, मेंटेन रहता है, तो वो भी डिफाइनिंग प्रॉपर्टी होगी, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाओ, डाइवर्सिटी। बच्चों डाइवर्सिटी की बात करें तो अर्थ की डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है, अराउंड 1.7 टू 1.8 मिलियन डिफरेंट टाइप के स्पीसीज है वो यहाँ पर अभी तक डिस्कवर्ड है आईयूसीएन के डेटा के according, International Union of Conservation of Nature and Natural Resources, उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। और उनकी स्टडी करनी है तो क्या करना होगा? क्लासिफिकेशन करना होगा। यानी क्लासिफिकेशन क्या है बच्चों? Classification is the process by which organisms are grouped into in different categories on the basis of their similarities and dissimilarities. इतनी बात क्लियर हो गई। स्टडी करना है तो क्या करना होगा बच्चों? उसके लिए हमें ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई करना होगा, डिफरेंट फीचर्स को स्टडी करके आइडेंटिफाई करना होगा, उसका कुछ नेम लिखना होगा। तो नेम जो देने की प्रोसेस होती है उसे हम बोलते हैं नॉमेनक्लेचर एंड उसको क्लासिफाई करना होगा। तो बच्चों यहाँ पर नॉमेनक्लेचर क्या है? Nomenclature is the process by which organism is coined a name that is universal, यानी पूरे के पूरे वर्ल्ड में वही एक कॉमन नेम उस ऑर्गेनिज्म का पॉपुलर होगा, लोग उसे उस नाम से, मतलब वो कॉमन होगा। पॉपुलर तो अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग नाम भी हो सकते हैं, लोकल नेम भी हो सकते हैं, लेकिन एक कॉमन नेम जो हर एक साइंटिस्ट फॉलो करेगा उस नाम को देने की जो प्रोसेस है उससे ही हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पर नॉमेनक्लेचर बोलते हैं, ठीक है बच्चों। और ज्यादातर हम देखते हैं क्या कि बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के अकॉर्डिंग ऑर्गेनिज्म के नेम दिए हुए हैं जो कि यूनिवर्सल सिस्टम होता है, ठीक है। और ये बाइनोमियल नेम जो है वो देने के लिए कुछ कोड्स हैं, ICBN International Code for Botanical Nomenclature, ICZN International Code for Zoological Nomenclature, ऐसे ही ICNB होता है International Code for Nomenclature of Bacteria, ठीक है, वो भी एक होता है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इसके अकॉर्डिंग जो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर है जो कि कैरोलस लिनियस ने दिया था, उन्हें हम founder of binomial nomenclature system भी बोलते हैं। तो ये जो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर के अकॉर्डिंग यूनिवर्सल नेम होते हैं ऑर्गेनिज्म के, वो कितने वर्ड से मिलकर बने होते हैं? कितने वर्ड हैं? टू वर्ड्स हैं। कौन कौन से वर्ड हैं? फर्स्ट वर्ड है जेनेरिक नेम और दूसरा है स्पेसिफिक एपिथेट, जैसे मेंजीफेरा इंडिका, तो मेंजीफेरा जेनेरिक नेम और इंडिका जो है वो स्पेसिफिक एपिथेट है, ठीक है। तो बच्चों ये जो नेम है उनको देने के लिए कुछ रूल्स हैं, यानी कुछ यूनिवर्सल रूल्स हैं जिनको फॉलो किया जाता है बाइनोमियल नोमेनक्लेचर के नेम्स में। कौन कौन से हैं वो? वो नेम है कि बायोलॉजिकल नेम जो होते हैं वो मोस्टली लैटिन लैंग्वेज का होता है। यदि हम किसी और लैंग्वेज से लेते हैं तो फिर उसे क्या किया जाएगा? लैटिनाइज किया जाएगा, यानी ओरिजिन अलग भी हो सकता है, लेकिन मोस्टली लैटिन वर्ड यूज किया जाता है, नहीं तो ग्रामेटिकली उसे लैटिन में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, लैटिनाइज कर दिया जाएगा। Then first word of biological name represent genus और सेकंड जो होता है वो क्या होता है? स्पेसिफिक एपिथेट, अभी बात कर ली हमने। Then both the words in a biological name when hand written क्या होता है? अंडरलाइन करते हैं। अब यहाँ पर सेपरेटली अंडरलाइन क्यों करते हैं बच्चों, ये इंपॉर्टेंट है। क्यों करते हैं? To indicate their Latin origin, ठीक है, इसलिए हम सेपरेटली अंडरलाइन करते हैं। Then first word denoting the genus starts with the capital letter और बाकी सारे स्मॉल लेटर में होते हैं। ये रूल है, कुछ इंपॉर्टेंट रूल किसके? बाइनोमियल नोमेनक्लेचर सिस्टम के। इसके बाद में जैसे आपने देखा, मान लो मेंजीफेरा इंडिका, नाम देखा मेंजीफेरा इंडिका, इटैलिक्स में लिखा है। तो इसके बाद में यदि ऑथर का नेम लिखना है तो रोमन के अंदर एब्रीवेशन फॉर्म में या कंप्लीट फॉर्म में आप ऑथर का नेम जो है वो भी लिख सकते हो। लीनियस ने दिया तो मैंजीफेरा इंडिका लिन, ठीक है, इस तरीके से। चलो, तो ये कुछ रूल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये जरूर से आप ध्यान रखना। देन क्लासिफिकेशन क्या होता है वो हमने बात कर लिया है। अब बात करते हैं बच्चों टेक्सोनॉमी की। बच्चों टेक्सोनॉमी क्या होता है? टेक्सोनॉमी होता है, यहां पर देखो टेक्सोनॉमी बच्चों, टेक्सोनॉमी होता है वो ब्रांच, बायोलॉजी की वो ब्रांच जिसमें हम ऑर्गेनिज्म के क्लासिफिकेशन के लिए जो प्रिंसिपल्स होते हैं या रूल्स या जो भी लॉज हैं उनकी स्टडी करते हैं, उसे बोलते हैं हम taxonomy. What are the basics of taxonomy? बच्चों टेक्सोनॉमी का बेसिक्स है characterization, identification, nomenclature and classification. दिया हुआ है एनसीईआरटी में, ध्यान रखना। अभी टेक्सोनॉमी को भी यदि हम बात करें, टेक्सोनॉमी जो है बच्चों टेक्सो, टेक्सा और नोमोस दो वर्ड्स है, टेक्सा और नोमोस, ठीक है। टेक्सा का मतलब क्या हो जाता है? अरेंजमेंट, नोमोस का मतलब लॉ, अरेंजमेंट का लॉ, टेक्सोनॉमी, ठीक है। टेक्सोनॉमी, फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कौन है? कैरोलस लीनियस, ये बात ध्यान रखना, Carolus Linnaeus father of taxonomy, ठीक है। और टेक्सोनॉमी वर्ड जो है वो कौन सी लैंग्वेज का है बच्चों? ये ग्रीक लैंग्वेज का वर्ड है, ठीक है। तो क्लासिकल टेक्सोनॉमी की बात करें बच्चों, तो क्लासिकल टेक्सोनॉमी जो है वो किसके ऊपर बेस्ड था? सिर्फ कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं, जो मींस एक्सटर्नल फीचर्स है उनके ऊपर बेस्ड था क्लासिकल टेक्सोनॉमी। और बच्चों बाद में अदर एक्सटर्नल फीचर के साथ साथ इंटरनल फीचर, ठीक है, cell cell feature, developmental feature और आ, बच्चों इकोलॉजिकल फीचर्स, इन सबको यूज किया जाने लगा टेक्सोनॉमी में। तो उस टेक्सोनॉमी को हम क्या बोल देते हैं? मॉडर्न टेक्सोनॉमी। तो टेक्सोनॉमी के दो टाइप देख लिया आपने, classical only based on only a few morphological character, and जब हम बात कर रहे हैं बच्चों किसकी, हम बात कर रहे हैं मॉडर्न टेक्सोनॉमी की, तो यहाँ पर external feature, internal feature, cellular feature या साइटोलॉजिकल फीचर, देन उसके अलावा इकोलॉजिकल फीचर और डेवलपमेंटल प्रोसेस और फीचर, इन सबको यूज किया जाता है किसके अंदर? मॉडर्न टेक्सोनॉमी में। लेकिन एक खास चीज़ है जिसको यूज नहीं किया जाता है, बताओ क्या है वो चीज़, कौन सी चीज़ है जिसे यूज नहीं किया जाता है? फाइलोजेनी को यूज नहीं किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना बच्चों, फाइलोजेनी को यूज नहीं किया जाता है, समझ गए? चलो इसके बाद में नेक्स्ट देखो बच्चों, सिस्टमेटिक्स की बात करते हैं। तो जैसे हमने अभी टेक्सोनॉमी देखा बच्चों, वैसे ही सिस्टमेटिक जो है वो लैटिन लैंग्वेज का वर्ड है सिस्टमेटिक, और ये वर्ड जो है कैरोलस लीनियस ने दिया था, उनकी बुक सिस्टेमा नेचुरी के अंदर दिया था। कौन सी बुक के अंदर दिया था ये लैंग्वेज, ये सिस्टेमा नेचुरी वर्ड के अंदर ये सिस्टमेटिक वर्ड जो है वो आया था। और ये क्या कैसे डिफरेंस, अ, डिफरेंट है टेक्सोनॉमी के, अ, साथ में? तो बच्चों ये जो सिस्टमेटिक्स होता है इसके अंदर ऑर्गेनिज्म की हम स्टडी कर रहे हैं प्लस इंटर रिलेशनशिप भी देख रहे हैं, यानी इवोल्यूशनरी पैटर्न के बेसिस पे हम उनका इंटर रिलेशनशिप जो है उसे भी स्टडी करते हैं। तो कई बार शॉर्ट में यदि हमको बताना होता है तो सिस्टमेटिक क्या होता है, टेक्सोनॉमी प्लस फाइलोजेनी, और फाइलोजेनी क्या है, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप की हिस्ट्री है। तो ऑर्गेनिज्म का स्टडी किया along with their, uh, history of evolution, तो उसे ही हम क्या बोल देंगे, सिस्टमेटिक्स बोल देंगे। क्लियर हो गई इतनी बात? चलो बहुत ही अच्छी बात है। अब इसके बाद में और बच्चों नियो सिस्टमेटिक टर्म जो है वो एडवांस फॉर्म सिस्टमेटिक का जो है उसके लिए यूज किया गया था। किसने दिया था ये टर्म? ये टर्म दिया था, अ, जूलियन हक्सले ने। जूलियन हक्सले जो है उन्होंने नियो सिस्टमेटिक वर्ड दिया था। क्लियर हो गई बात? नेक्स्ट देखो बच्चों क्या होता है टेक्सोनॉमिक कैटेगरी। टेक्सोनॉमिक कैटेगरी, जब हम कोई ऑर्गेनिज्म का क्लासिफिकेशन देखते हैं, मान लो मैंने बोला ह्यूमन का क्लासिफिकेशन करके बताओ, तो ह्यूमन का क्लासिफिकेशन कैसे करोगे? ह्यूमन का क्लासिफिकेशन आप कर सकते हो कि भाई ये सबसे पहले देखोगे ये क्या है, मोनेरा किंगडम का मेंबर है या प्रोटिस्टा का है या फंजाई का है या प्लांटी है या एनिमेलिया है, क्या है ये? तो सबसे पहले हमने देखा ये एनिमेलिया, एनिमल लाइक फीचर है ना, तो एनिमेलिया का मेंबर है। तो आपने क्या किया, किंगडम डिसाइड कर लिया कि एनिमेलिया में क्लासीफाई करना है। अब एनिमेलिया में तो बहुत सारे आते हैं, बहुत सारे इन्वर्टिब्रेट्स हैं, वर्टिब्रेट्स हैं, या हमने देखा फाइलम पोरीफेरा से लेकर के कॉर्डेटा तक किस फाइलम में ये आएगा। तो फिर आपने दूसरा फीचर देखा, क्या नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है लाइफ के किसी स्टेज में, आपने देखा यस प्रेजेंट है। फिर उसके बाद में आपने देखा कि इसके अंदर क्या होता है, आ, इसके अंदर स्किन, आ, इसके अंदर, आ, जो डॉर्सल होलो नर्व कॉर्ड है वो प्रेजेंट होता है, वेंट्रल हार्ट प्रेजेंट होता है, पोस्ट एनल टेल प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो ऐसे फीचर्स देख लिया आपने, तो आपको क्या पता लग गया कि अच्छा ये तो कॉर्डेटा का मेंबर है, एक स्टेप और क्लियर कर लिया आपने। देन फाइलम के बाद में आपने देखा कि अच्छा ये कौन सी क्लास से बिलोंग करते हैं, तो आपने देखा स्किन के ऊपर हेयर वगैरह प्रेजेंट होते हैं, आपको पता लग गया फीमेल जो है उसके अंदर प्लेसेंटा प्रेजेंट है, ठीक है। आपको पता लग गया क्या मेमोरी ग्लैंड प्रेजेंट है, आपको पता लग गया क्या कि ये बिलोंग कर रहा है किससे, मेमेलिया से बिलोंग कर रहा है, क्लास मेमेलिया। तो क्लासिफिकेशन जो है वो मल्टीपल स्टेप में होता है बच्चों। Classification is not a single step process, classification is a multiple, uh, multi step process. और हर एक स्टेप जो है बच्चों वो रिप्रेजेंट करता है किसको, एक टेक्सोनॉमिक कैटेगरी को। टेक्सोनॉमिक कैटेगरी समझ में आ गई। अब यहाँ पर टेक्सोनॉमिक हायरार्की क्या होता है और टेक्सॉन क्या होता है उसकी भी बात करेंगे। तो टेक्सोनॉमिक कैटेगरी में ऑब्लिगेट कैटेगरीज के यदि नाम की बात करें तो कौन-कौन से होते हैं, एक होता है किंगडम, दूसरा होता है फाइलम, फाइलम और डिवीजन। प्लांट के लिए डिवीजन यूज करोगे, एनिमल के लिए फाइलम यूज करोगे, class, order, family, genus and species.
वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स और सेवन, ठीक है। तो ये क्या है बच्चों, ये टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज हैं और ये ऑब्लिगेट टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज हैं। क्या होता है ऑब्लिगेट टेक्सोनॉमिक कैटेगरी? ऐसी कैटेगरी जो हमें हर एक ऑर्गेनिज्म के क्लासिफिकेशन में देखने को मिलता है, उसे हम बोलते हैं ऑब्लिगेट टेक्सोनॉमिक कैटेगरी। क्लियर हो गई बात? अब यहां पर बच्चों ऑब्लिगेट टेक्सोनॉमिक कैटेगरी के जो लिस्ट है इसके अंदर यदि हम देखें कि क्या किसी क्लासिफिकेशन में इनके बीच में भी कैटेगरी हो सकती है क्या? यस हो सकती है, तो उसे हम क्या बोल देंगे? इंटरमीडिएट टेक्सोनॉमिक कैटेगरी। तो ऑब्लिगेट मतलब हर एक क्लासिफिकेशन में होगा। इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट का मतलब हो सकता है लाइक, जैसे फैमिली जीनस के बीच में ट्राइब है, क्लास ऑर्डर के बीच में कोहोर्ट है, मान लो फैमिली के नीचे सब फैमिली है या क्लास के नीचे सब क्लास है, तो ऐसे जो कैटेगरीज आएंगे उन्हें हम क्या बोल देंगे? इंटरमीडिएट कैटेगरी बोल देंगे। क्लियर होगी बात? अब इन कैटेगरीज का अरेंजमेंट एक स्पेसिफिक ऑर्डर में, चाहे असेंडिंग चाहे डिसेंडिंग, उसे हम क्या बोल देंगे? उसे बोल देंगे हम taxonomic hierarchy. Arrangement of taxonomic category इधर ऑन इधर इन असेंडिंग ऑर्डर और descending order is known as taxonomic hierarchy. Kingdom से स्पीसीज तक आ रहे हो तो डिसेंडिंग ऑर्डर, स्पीसीज से किंगडम तक आ रहे हो तो असेंडिंग ऑर्डर। तो क्या देखते हैं, किंगडम में जो मेंबर हैं बच्चों उनके अंदर क्या होगा, बहुत ही कम फीचर कॉमन मिलेंगे, बहुत ही जनरल टाइप के फीचर जो होंगे वही आपस में कॉमन मिलेंगे। लेकिन यदि हम स्पीसीज की बात करें बच्चों तो स्पीसीज के अंदर जो ऑर्गेनिज्म होंगे उनके अंदर बहुत ज्यादा सिमिलरिटी होगी, बहुत सारे फीचर जो होंगे वो एक जैसे होंगे। और क्या वो स्पेसिफिक फीचर भी होंगे? यस, बिल्कुल वो स्पेसिफिक फीचर होंगे जो आपस में सिमिलरिटीज रखते हैं। ठीक है, अब टेक्सॉन की बात करें तो टेक्सॉन क्या होता है बच्चों? टेक्सॉन को हम बोल सकते हैं यूनिट ऑफ टेक्सोनॉमी। अब जैसे आपने क्लासिफिकेशन देखा, ह्यूमन का क्लासिफिकेशन देखा, तो ह्यूमन के क्लासिफिकेशन में बहुत सारे स्टेप्स थे, लेकिन एक तो कैटेगरी होती है कि भाई किंगडम क्या है, किंगडम एक कैटेगरी है, और ह्यूमन किस किंगडम से बिलोंग करता है, भाई एक ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म से बिलोंग करता है ना, उस ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म को आप क्या बोल रहे हो किंगडम लेवल पे, एनिमेलिया, तो एनिमेलिया एक टेक्सॉन होगा। ऐसे ही फाइलम, फाइलम जो है बच्चों वो क्या होता है, phylum is group of organism. अब फाइलम तो बहुत सारे हो सकते हैं, फाइलम कॉर्डेटा की बात करें तो Chordata is specific group of organism having notochord. ऐसे डिवीजन की बात करें कि एंजियोस्पर्मी एक डिवीजन है बच्चों, तो किस बेसिस पे कि वो ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर फ्लावर प्रेजेंट है उनको क्या बोलते हैं, एंजियोस्पर्मी। सीड जो है वो प्रेजेंट होता है फ्रूट के अंदर एनक्लोज होता है, ठीक है, एंजियोस्पर्मी। ठीक है, तो इस तरीके से कुछ फीचर के बेसिस पे जो ग्रुप बन रहा है ऑर्गेनिज्म का उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं टेक्सॉन। टेक्सॉन इज सिंगुलर और इसका प्लूरल जो है वो क्या होता है, टेक्सा होता है। समझ गए? तो इस तरीके से आपको टेक्सोनॉमिक कैटेगरी क्या होती है, हायरार्की क्या होता है, और टेक्सॉन जो है वो भी आपको समझ में आ गया। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद में बच्चों डिफरेंट कैटेगरीज की जो हम बात कर रहे हैं उन कैटेगरीज को एक एक करके देखना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं हम स्पीसीज की। बच्चों स्पीसीज क्या होता है? Species is actually group of similar organism, fundamentally similar organism. अब बच्चों यहां पर फंडामेंटल सिमिलरिटी का मतलब क्या है? यदि मैं बोल रहा हूं species is group of fundamentally similar organism, तो यहां पर फंडामेंटल सिमिलरिटी का मतलब क्या है? उनके बेसिक फीचर सेम होना। लेकिन बच्चों इस चीज को बहुत आसान कर दिया कि एक साइंटिस्ट ने जिनका नाम है अर्नस्ट मेयर। अर्नस्ट मेयर जो है उन्होंने, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक कंसेप्ट दिया था स्पीसीज को डिफाइन करने के लिए, जिसे हम बोलते हैं biological, biological concept of species. किसने दिया था? ये दिया था अर्नस्ट मेयर ने। क्या आखिर उन्होंने बताया, क्या खास बात थी जो इन्होंने बताई थी? बच्चों इन्होंने ये बताया कि फंडामेंटल सिमिलरिटी का रीजन क्या है, ये बता दिया। बोला हमें क्लासिफाई करने की जरूरत नहीं है, बोला कि नेचर ने ही क्लासिफाई कर दिया है। क्लियर बात बोल दी कि भाई हमें क्लासिफाई करने की जरूरत नहीं है, नेचर ने ही क्लासिफाई कर दिया है ऑर्गेनिज्म को। कैसे, कैसे क्लासिफाई कर दिया है ऑर्गेनिज्म को? नेचर ने क्लासिफाई कर दिया कि उसने क्या किया, एक बाउंड्री बना दी। कौन सी बाउंड्री है वो? वो रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन की बाउंड्री है। यानी उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला कि एक स्पीसीज के मेंबर यदि दूसरे से रिप्रोडक्शन ही नहीं कर पाएंगे तो दोनों के कैरेक्टर मिक्स होने की तो बात ही नहीं आएगी, और अपने अपने कैरेक्टर जो है एक एक स्पीसीज अपने कैरेक्टर को क्या कर पाएगा, मेंटेन कर पाएगा, बैलेंस रख पाएगा। इसी को क्या बोलते हैं हम, इसी को तो बोलते हैं हम biological concept of species. Means according to this concept member of one species is reproductively isolated from another species, और you can say that only the member of one species can interbreed and produce fertile offsprings. ठीक है, ये बता दिया कि इन्होंने अर्नस्ट मेयर ने, इसे ही हम बोलते हैं biological concept of species. Ultimately इस तरीके से हम देखते हैं कि एक स्पीसीज जो है उसका जो आ, मतलब फंडामेंटल कैरेक्टर है वो क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, सेम रहता है। ठीक है, समझ गए ना। चलो अब इसके जब हम नाम लिखेंगे तो स्पीसीज के नेम में दो वर्ड आएगा, जेनरिक नेम और स्पेसिफिक एपिथेट। कुछ एग्जांपल यहाँ पर एनसीईआरटी की बुक में दिए हुए बच्चों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कौन से? जैसे हम देख रहे हैं यहाँ पर मेंजीफेरा, मेंजीफेरा जीनस है इंडिका, मेंजीफेरा इंडिका होगा। सोलेनम, सोलेनम एक जीनस है, बहुत सारे मेंबर होंगे, सोलेनम नाइग्रम, सोलेनम मेलोंजना, ठीक है। और पेंथेरा, पेंथेरा जेनरा जीनस जो है उसके अंदर पेंथेरा लियो, पेंथेरा टिग्रिस, ऐसे सब आते हैं। तो ये जो जीनस के नेम है, ठीक है। इसके आगे स्पेसिफिक एपिथेट आएगा, जैसे टिग्रिस आ गया, सोलेनम के आगे नाइग्रम आ गया, और सोलेनम के आगे मेलोंजना आ गया। ह्यूमन के अंदर होमोसेपियंस, होमोजीनस है, सेपियंस स्पेसिफिक एपिथेट है। तो ये दो वर्ड से मिलकर के क्या होता है, कंप्लीट नेम बनता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल जो यहाँ पर एनसीईआरटी में दिए हैं बच्चों, वो इंपॉर्टेंट है, वो आप जरूर से ध्यान रखना, ठीक है। चलो आगे आ जाओ जीनस के बारे में।
बच्चों जब जीनस के बारे में पढ़ोगे ना तो पहली लाइन जो है, सबसे पहली लाइन जो है वही कंफ्यूजिंग है। यहाँ पर सबसे पहली लाइन जब आप पढ़ोगे ना तो यहाँ पर ही आपको दिक्कत आ जाएगी। क्या दिक्कत आ जाएगी? आप देखोगे genus, genus comprises a group of related species. बिल्कुल सही बात है, जीनस क्या है, जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं तो क्या हो रहा है, रिलेटेड ग्रुप्स जो है वो क्या कर रहे हैं, नेक्स्ट कैटेगरी बना रहे हैं। तो genus comprises a group of related species which has more characters in common, more characters in common as compare to species of other genera. ये बहुत ध्यान है, ध्यान से रख, समझना कि एक ही जीनस के जो मेंबर है, जैसे हमने बात किया लायन, टाइगर और लेपर्ड, तीन की बात की मैंने, क्या ये तीनों डिफरेंट स्पीसीज है जो एक ही जेनरा से बिलोंग करता है? यस। तो इनके बीच में कॉमन कैरेक्टर, किसी दूसरे जेनरा के मेंबर से बात कर रहा हूं, दूसरा जेनरा ले लो, मान लो डॉग का ले लो, कैनिस, कैनिस फैमिली, तो क्या देखोगे आप, इनके अंदर सिमिलैरिटी ज्यादा होगी एज कंपेयर टू यदि हम इसको डॉग से कंपेयर करने लग जाएं। ठीक है, तो यही बोल रहा है कि एक ही जीनस के जो मेंबर्स होते हैं या स्पीसीज होते हैं उनके आपस में सिमिलैरिटी ज्यादा होती है as compare to other genera. Clear हो गई बात? और वैसे हम बहुत बेसिक तरीके से बात करें तो क्या बोल रहे हैं कि रिलेटेड स्पीसीज ने मिलकर के एक जीनस का फॉर्मेशन किया है। एग्जाम्पल देखो, related species like Panthera leo lion, Panthera pardus leopard और पैंथेरा टिग्रिस टाइगर, तीनों मिलते जुलते हैं, जीनस कॉमन हो गया कौन सा, पैंथेरा। ऐसे ही Solanum, Solanum melongena, Solanum nigrum, Solanum tuberosum, क्या हो जाएगा, रिलेटेड है, तो एक सोलेनम जीनस के अंदर आ गया। ऐसे ही फेलिस, फेलिस अदर दूसरा जीनस है बच्चों, फेलिस डोमेस्टिकस जो है उसके अंदर कैट आता है। क्लियर हो गई बात? फैमिली की बात करें तो जैसे हमने जीनस की बात की बिल्कुल वैसे ही क्या बोल सकते हैं हम, हम बोल सकते हैं कि ग्रुप ऑफ रिलेटेड जीनस जो है उन्हें फैमिली बोलते हैं। Group of related genus are known as family. ठीक है बच्चों, फैमिली के अंदर ऑर्गेनिज्म को जब हम क्लासीफाई करते हैं तो प्लांट के अंदर एक स्पेसिफिक सफिक्स लगाते हैं। कौन सा सफिक्स होता है प्लांट के अंदर फैमिली में? एसी, एसी, सोलेनेसी, फेबेसी, ब्रासिकेसी, ऐसा देखा होगा आपने। ठीक है, तो जैसे हम बात करें टोमेटो, पोटेटो, चिली, धतूरा, ये सब सोलेनेसी के मेंबर है। ठीक है, ऐसे हम एनिमल में बात करें बच्चों तो कैट और डॉग, कैट और नॉट डॉग, कैट और लायन और टाइगर और लेपर्ड, ये क्या है, यानी पेंथेरा और फेलिस, ये सेम फैमिली के हैं। आपने सुना होगा बच्चों, आपने सुना होगा कि बिल्ली शेर की मौसी है, सुना है क्या? बिल्ली शेर की मौसी है, अरे एक ही परिवार के तो हो गए, सेम फैमिली हो गई। ठीक है, ऐसे ध्यान रख सकते हो। ठीक है, तो यहां पर हमने क्या देखा बच्चों, हमने यहां पर देखा कि फेलिस और पेंथेरा जो है वो रिलेटेड जीनस है, रिलेटेड जीनस है, उन्हें हम एक फैमिली में रख सकते हैं फेलिडी। तो बच्चों यहां पर एनिमल के अंदर ईडी सफिक्स जो है वो मिलेगा, एनिमल की फैमिली जो है उसमें ईडी लगा हुआ मिलेगा और प्लांट की फैमिली जो है उसमें एसी लगा हुआ आपको मिलेगा। क्लियर हो गई बात? चलो अच्छी बात है, आगे बढ़ जाते हैं।
चलो बच्चों देखो, अब नेक्स्ट देखो ऑर्डर के बारे में। ऑर्डर, ऑर्डर क्या होता है? जैसे हमने देखा group of related genus family बना रहे थे, बिल्कुल वैसे ही ग्रुप ऑफ रिलेटेड फैमिली क्या बना देंगे? ऑर्डर बना देंगे, ठीक है। और यहां पर बच्चों यदि हम बात करें फैमिली या ऑर्डर में किसी ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई करना है तो प्लांट के अंदर हम रिप्रोडक्टिव फीचर को प्रायोरिटी देते हैं। कौन से फीचर को प्रायोरिटी देंगे? रिप्रोडक्टिव फीचर को प्रायोरिटी देंगे, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। तो यहां पर हम देखते हैं कि क्या, जैसे कॉन्वोल्वुलेसी है, सोलेनेसी है, एसी लगा हुआ है ना, ये फैमिली है, तो कॉन्वोल्वुलेसी और सोलेनेसी फैमिली जो है उसको हम एक ऑर्डर में रख सकते हैं क्योंकि ये रिलेटेड है। कौन सा? पॉलीमोनियल्स, एल्स लगा हुआ मिलेगा प्लांट की फैमिली में, एल्स लगा हुआ मिलेगा, ठीक है। ऐसे ही यदि हम बात करें एनिमल के अंदर तो डॉग की फैमिली कैनिडी, कैट की फैमिली फेलिडी, दोनों का ऑर्डर कॉमन रिलेटेड है ना, इसलिए कार्निवोरा। ह्यूमन की फैमिली क्या हो जाएगी बच्चों? ह्यूमन की फैमिली होमिनिडी है, ऑर्डर क्या होता है? ऑर्डर होता है प्राइमेटा। हाउस फ्लाई के लिए बात करें Musca domestica, genus Musca, family idae लगाना होगा मस्किडी, ठीक है, ऑर्डर डिप्टेरा, ठीक है बच्चों। अब इसके बाद में और ऊपर चलते हैं हम, यानी नेक्स्ट कैटेगरी पे चल रहे हैं class, group of related orders, क्या बना देंगे? क्लास बना देंगे। मंकी, गोरिल्ला, गिब्बन, ये सब क्या है? ऑर्डर प्राइमेटा और क्लास मेमेलिया के अंदर है, ठीक है बच्चों। ऐसे ही कार्निवोरा जो है उसके अंदर टाइगर, कैट, डॉग जो है ऐसे एनिमल्स आ जाते हैं, ठीक है बच्चों। तो ऑर्डर क्या हो जाएगा? कार्निवोरा हो जाएगा, ऑर्डर कार्निवोरा और क्लास मेमेलिया हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्लासीफाई कर लेते हैं। देन ऐसे ही प्लांट के अंदर बात करूं तो प्लांट के अंदर आप एग्जांपल लिख सकते हो क्या कि क्लास मोनोकॉट है, डाइकॉट है, मोनोकॉटिलिडनी और डाइकॉटिलिडनी। तो पॉलीमोनियल्स हुआ ऑर्डर या रोजेल्स हुआ या पोएल्स हुआ, नॉट पोएल्स, पोएल्स तो मोनोकॉट का एग्जाम्पल हो जाएगा, ब्रासिकेल्स हुआ या पॉलीमोनियल्स हुआ या सेपिंडेल्स हुआ। सेपिंडेल्स किसका ऑर्डर है बच्चों? सेपिंडेल्स मैंगो का ऑर्डर है, ठीक है। तो ये मिलकर के क्या करें, एक डाइकॉटिलिडनी क्लास बना ले रहे हैं। ऐसे लिलियल्स और पोएल्स, लिलिएसी और पोएसी के जो ऑर्डर है लिलियल्स और पोएल्स, वो क्या करेंगे, मोनोकॉटिलिडनी क्लास बनाएंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि ऑर्डर रिलेटेड ऑर्डर एक क्लास बना देते हैं। और क्लास के ऊपर क्या आता है, फाइलम या डिवीजन। क्या आता है, फाइलम या डिवीजन, फाइलम और डिवीजन। प्लांट के लिए डिवीजन यूज करेंगे, एनिमल के लिए फाइलम यूज करेंगे। एनिमल के लिए क्या यूज करोगे, फाइलम। फाइलम जो है वो पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा, ठीक है, निडेरिया, टीनोफोरा, तो ऐसे करके क्या होता है, फाइलम होता है। और डिवीजन की यदि हम बात करें तो डिवीजन, डिवीजन में क्या हो जाएगा बच्चों, डिवीजन में हो जाएगा थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेडोफाइटा, जिम्नोस्पर्मी, एंजियोस्पर्मी, ये डिवीजन हो जाता है, ठीक है। तो ग्रुप ऑफ रिलेटेड क्लास जो है वो एनिमल में बना देंगे फाइलम और प्लांट में बना देंगे क्या, डिवीजन। क्लियर हो गई बात। देन अपर मोस्ट कैटेगरी की बात कर लें आप। अपर मोस्ट कैटेगरी क्या है, किंगडम। किंगडम क्या होता है, ग्रुप ऑफ रिलेटेड फाइलम और फाइलम और डिवीजन। किंगडम, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग मोनेरा सुना है, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी, एनिमेलिया, ये सब क्या है? ये सब है किंगडम। क्लियर हो गई बात? तो इस तरीके से रिलेटेड जो फाइलम होते हैं वो या डिवीजन किंगडम बनाते हैं। प्लांट में देख लिया, एनिमल में ऐसे ही जो Porifera to Porifera to Hemichordata and Chordata, ये सब क्या है? ये सब किंगडम एनिमेलिया बना देंगे। क्लियर हो गई बात? तो इस तरीके से हमने देखा डिफरेंट टेक्सोनॉमिक कैटेगरी हायरार्की के अकॉर्डिंग। और बच्चों यहाँ पर ये जो एग्जाम्पल दिए हुए हैं, हालांकि हमने साथ साथ में ये सारी बातें कर ली, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आपको जरूर से कवर करना है। ठीक है, चलो इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों टेक्सोनॉमिकल एड्स की। क्या होता है टेक्सोनॉमिकल एड्स? बच्चों टेक्सोनॉमिकल एड्स का मतलब क्या है? यदि हम टेक्सोनॉमिक स्टडी करना चाहते हैं तो हमें कुछ चीजों की हेल्प लेनी पड़ेगी। भाई कुछ चीजों की हेल्प लेनी पड़ेगी, उसकी हेल्प से ही तो हम क्या करेंगे, टेक्सोनॉमिक स्टडी करेंगे। तो उनको ही हम क्या बोल देते हैं, टेक्सोनॉमिक एड्स बोल देते हैं। समझ गए क्या? टेक्सोनॉमिकल एड्स में दो substance which are helpful in taxonomic study. It can be it can be a preserved specimen of organism, ऐसा हो सकता है। It can be a living organism और place where living organism is present. It can be a printed material, हो सकता है लिखा हुआ है कुछ इंफॉर्मेशन, वो हमारे को हेल्प कर रहा है टेक्सोनॉमिक स्टडी में। तो these kind of substance are included in taxonomic study aids. क्या क्या हो सकते हैं, यदि मैं एक बार नाम यहाँ पर बता दूं आपको टेक्सोनॉमिक एड्स के, तो हम यहाँ पर पढ़ेंगे हर्बेरियम, हर्बेरियम हो सकता है, बॉटेनिकल गार्डन हो सकता है, बॉटेनिकल गार्डन, देन और क्या हो सकता है, zoological park, zoological parks, then museum, museum की हो सकता है, और कुछ books like flora, manual, monograph, catalogue, ये हो सकते हैं। तो बच्चों यहां पर मैं आपको पूछता हूं कि बताओ इनमें से कितने टेक्सोनॉमिकल एड्स जो हैं वो प्रिंटेड मटेरियल है, बताओ कितने हैं जो प्रिंटेड मटेरियल है यहां पर। तो बच्चों आप देखोगे कि प्रिंटेड मटेरियल की, फ्लोरा, मैनुअल, मोनोग्राफ और कैटलॉग फाइव है। कितने हैं जहां पर प्रिजर्व्ड स्पेसिमेन रखा है प्लांट का या एनिमल का या दोनों का? तो यहां पर देखोगे हर्बेरियम में प्लांट का स्पेसिमेन रखा होगा प्रिजर्व्ड, म्यूजियम में प्लांट एनिमल दोनों के स्पेसिमेन रखे होंगे। कौन सा ऐसा टेक्सोनॉमिक एड है जहां पर एनिमल या प्लांट लिविंग कंडीशन में रखा हुआ होता है, लिविंग प्रोटेक्टेड कंडीशन में है, उसकी केयर की जाती है, कहां पर? Botanical garden, zoological park, botanical garden for plant, zoological park for animal. ठीक है, तो इस तरीके से डिफरेंट टेक्सोनॉमिक एड्स होते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने आपको यहाँ पर भी बताया, बाकी देखते हैं और भी डिटेल में बच्चों।
कि जब हम हर्बेरियम की बात करते हैं तो हर्बेरियम को ड्राई गार्डन भी बोलते हैं। यहाँ पर dried pressed preserved specimen of plant जो है वो रखा होता है mounted on herbarium sheet in a metal vasculum, और एक पर्टिकुलर क्लासिफिकेशन सिस्टम के अकॉर्डिंग यहाँ पर हर्बेरियम में रखा हुआ होता है। ठीक है, वहाँ हम क्या कर सकते हैं, डिफरेंट बहुत सारे प्लांट की स्टडी कर सकते हैं। तो क्या बोलते हैं, it is a quick referral source for taxonomic studies. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर ध्यान रखना। ठीक है, ये देखो, ये दिख रहा है जैसे लाइब्रेरी में बुक्स रखी होती है वैसे ही यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि कुछ रखा हुआ है। क्या है, देखो हर्बेरियम शीट है, इसके ऊपर क्या है, कुछ प्लांट का स्पेसिमेन माउंटेड है। आपने एनसीईआरटी में डायग्राम देखा होगा बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, देन इसके बाद बच्चों जब हम ये हर्बेरियम शीट बनाते हैं तो इसका साइज क्या होता है, इसका लेंथ जो है वो सिक्सटीन एंड हाफ इंचेस होगा और विड्थ जो है वो इलेवन एंड हाफ इंचेस होगा। लोअर राइट कॉर्नर पे कुछ लेबलिंग भी की जाती है, यानी प्लांट स्पेसिमेन को कलेक्ट किया, प्रेस ड्राई करके और प्रिजर्वेशन प्रिजर्वेटिव लगा करके, H G C L two वगैरह लगा करके उसे चिपका दिया और सिल दिया, मान लो बना दिया हर्बेरियम शीट। ठीक है, फिर लोअर राइट कॉर्नर में कुछ लेबलिंग भी करते हैं। क्या नाम लिखते हैं वहां पर, वहां पर date and place of collection of specimen, name of the collector of specimen. ठीक है, उसके अलावा उस स्पेसिमेन का लोकल नेम, और लोकल नेम के अलावा वहां पर इंग्लिश नेम लिख सकते हैं और बॉटनिकल नेम जो है वो तो लिखना ही पड़ेगा। ठीक है ना बच्चों, और साथ में फैमिली वगैरह भी लिखी जाती है। तो ये इन्फॉर्मेशन तो कंपलसरी लिखी जाती है। उसके अलावा कुछ और डिस्क्रिप्शन यदि इंपॉर्टेंट होगा तो वो भी लिख सकते हैं, कहां पर, लोअर राइट कॉर्नर पे। क्लियर हो गई बात। और ये यूज होता है as a quick referral source for taxonomic study, क्योंकि एक ही जगह पे आपको बहुत सारे प्लांट्स देखने को मिल गए ना, इसीलिए। देन नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों बॉटनिकल गार्डन की। What is botanical garden? Botanical garden वो प्लेस है बच्चों जहां पर हम क्या करते हैं, डिफरेंट टाइप के प्लांट्स जो है उन्हें हमने उगाया हुआ है, उन्हें उगाया हुआ है और उनके ऊपर क्या हुआ, उनका बॉटनिकल नेम भी लेबल्ड है। बच्चों किस लिए? स्टडी के पर्पज से, एजुकेशन। हम कई बार बच्चों को स्कूल से ट्रिप पे ले जाते हैं बॉटनिकल गार्डन ताकि वो प्लांट्स को देखें, सीखें, ठीक है, तो उस पर्पज के लिए। दूसरा एक और भी चीज हो सकता है कि एक्स सिटू कंजर्वेशन, यानी कोई प्लांट जो है उसको नेचुरल हैबिटेट से हमने निकाल करके बॉटनिकल गार्डन में उगा दिया, हम उसे कंजर्व भी कर रहे हैं, तो ऐसा भी कर सकते हैं। ठीक है, तो इस पर्पज के लिए भी यूज होता है। ठीक है, देन इसके बाद में बच्चों यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। क्या यहाँ पर ध्यान रखना कि the famous सब one of the famous botanical garden कहाँ पर है, इसको बोलते हैं रॉयल बॉटनिकल गार्डन। क्यों इंग्लैंड में है? इसका नाम क्या है? इसका नाम है रॉयल बॉटनिकल गार्डन। ठीक है, और यदि हम बात करें कि इंडिया में फेमस बॉटनिकल गार्डन कौन सा है, यहाँ पर एक इंडियन बॉटनिकल गार्डन कहां पर है वो? हावड़ा में, शिवपुर, कोलकाता। लखनऊ में एक फेमस बॉटनिकल गार्डन है NBRI, national botanical garden and research institute, कहां पर है? लखनऊ में। तो ये कुछ एग्जांपल जो एनसीईआरटी में दिए हैं वो इंपॉर्टेंट है, आपको पूछ सकता है कि ये कहां पर है। ठीक है, एनबीआरआई का फुल फॉर्म भी पूछ सकता है। ठीक है, चलो इसके बाद नेक्स्ट देखो म्यूजियम।
यदि हम म्यूजियम की बात करें तो वो प्लेस जहां पर हम क्या देख रहे हैं कि ऑर्गेनिज्म को, चाहे एनिमल है प्लांट है, उसको प्रिजर्व्ड कंडीशन में रखा हुआ है। प्रिजर्व कंडीशन के लिए क्या करना होगा, प्रिजर्वेटिव्स वगैरह यूज करना होगा। ये छोटा ऑर्गेनिज्म है तो ग्लास जार्स वगैरह के अंदर क्या किया जाता है, उनको रखा जाता है और उसके अंदर फॉर्मेलिन भरा होता है। प्रिजर्व करने के लिए क्या करते हैं, फॉर्मेलिन यूज करते हैं। ठीक है, जो लार्ज एनिमल्स हैं उनकी स्टफिंग करके रखा होता है, उनकी स्टफिंग कर देते हैं और फिर उनको प्रिजर्व कंडीशन में रखते हैं। एनिमल्स के लिए और बर्ड्स के लिए हम ऐसा करते हैं। लार्ज एनिमल और बर्ड जो उनको स्टफ करके वहां पर रखा हुआ होता है। क्लियर हो गई बात। स्केलेटन्स वगैरह हो सकते हैं वहां पर, वहां पर इंसेक्ट्स जो है उनको इंसेक्ट बॉक्सेस में पिन करके रखा हुआ होता है। तो बच्चों ये कुछ चीजें जो है वो वहां पर मिल, मिलेगी कहां पर आपको, म्यूजियम के अंदर। ठीक है बच्चों, दिल्ली के अंदर जो फेमस म्यूजियम है उसका नाम क्या है, उसका नाम है national museum of natural history. ठीक है, देन जूलॉजिकल पार्क की बात करें, the place where animals are kept, living animal है बच्चों। और क्या होता है यहाँ पर एनिमल को एक ऐसा हैबिटेट प्रोवाइड किया जाता है जो उसके नेचुरल हैबिटेट से काफी ज्यादा सिमिलैरिटी रखता हो। ऐसे नेचुरल हैबिटेट जैसा बनाते हैं वहां पर, बड़ी बड़ी फेंसिंग की होती है ताकि वो बाहर ना निकले और वहां पर उसे रखा जाता है। Time to time medical checkup होगा, केयर होगी वहां पर। हम क्या कर सकते हैं बच्चों, और एक और भी बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है बॉटनिकल गार्डन और जूलॉजिकल पार्क दोनों का, एक्स सिटू कंजर्वेशन। एनिमल को भी क्या कर सकते हैं, वहां से हम ट्रांसफर कर सकते हैं जूलॉजिकल पार्क में कंजर्वेशन के लिए, और साथ में उनकी ब्रीडिंग वगैरह भी करवा सकते हैं, यानी ब्रीडिंग प्रोग्राम वगैरह भी वहां पर करवा सकते हैं। ठीक है, तो इस टाइप की एक्टिविटीज होती है कहाँ पे, जूलॉजिकल पार्क के अंदर। ठीक है, यहाँ पर हम ऑर्गेनिज्म का बिहेवियर, फूड हैबिट, रिप्रोडक्शन, इन सब की स्टडी भी कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, ओके, तो ये बात हो गई जूलॉजिकल पार्क की। और दिल्ली के अंदर जो फेमस जूलॉजिकल पार्क है बच्चों, क्या है वो, नेशनल जूलॉजिकल पार्क दिल्ली। चलो इसके बाद में नेक्स्ट देखो बच्चों, की। की क्या होते हैं, की कुछ कैरेक्टर्स हैं जिनके पास ऑल्टरनेट ऑप्शन होते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊं, जैसे जैसे आप देखो, मान लो ये एक प्लांट है और मैंने बोला बताओ ये इसको क्लासीफाई करना है, ये डाइकॉट है कि मोनोकॉट है, ये क्लासीफाई करना है, आइडेंटिफाई करना है और क्लासीफाई करना है। तो आप क्या देखोगे, सपोज यहाँ पे जो डायग्राम दिख रहा है उसमें तो आप लीफ देखोगे, तो लीफ के अंदर वेनेशन देखा आपने, तो वेनेशन ऑफ लीफ जो है वो क्या हो जाएगा बच्चों, ये एक की हो जाएगी जिसके लिए आपके पास दो ऑल्टरनेट ऑप्शन है। कौन से, या तो वेनेशन हो सकता है रेटिकुलेट या फिर हो सकता है पैरेलल, ये दो ऑप्शन हो गए। तो कीज जो है वो फीचर होते हैं जिनके पास मोस्टली दो ऑल्टरनेट ऑप्शन होते हैं और इन ऑप्शन को क्या बोलते हैं, कपलेट बोलते हैं। और इस कपलेट में से जो ऑर्गेनिज्म के अंदर प्रेजेंट होगा उसे हम लीड बोलेंगे और उसके अकॉर्डिंग ही ऑर्गेनिज्म का क्लासिफिकेशन होगा। तो की जो है वो किस टाइप का होता है, key is analytical in nature. ध्यान रखना, important part, quick quick referral source पूछेगा तो क्या आंसर करोगे, Quick referral source of taxonomic studies क्या आंसर करोगे? हर्बेरियम। ठीक है, और यदि पूछेगा कि बताओ एनालिटिकल नेचर में कौन है, अल्टरनेट ऑप्शंस के साथ में कौन सा टेक्सोनॉमिक की होता है जो आइडेंटिफिकेशन में हेल्प करता है, क्लासिफिकेशन में हेल्प करता है, की की हेल्प करता है। ठीक है, तो यहां पर आपको समझ आ गई होगी कि जो अल्टरनेट ऑप्शन है उनको कपलेट बोलते हैं, और इनमें से वो जो हमें ऑर्गेनिज्म के अंदर मिलेगा उसे हम क्या बोल देंगे, लीड बोल देंगे। Each of it can be a lead. Then उसके बाद में बच्चों नेक्स्ट कुछ बुक्स की बात करते हैं। अपने एनसीईआरटी में कुछ बुक्स के बारे में भी बात की हुई है। कौन कौन सी बुक? जैसे फ्लोरा, मैनुअल, मोनोग्राफ, कैटलॉग, ये कुछ बुक है। फ्लोरा बच्चों एक ऐसी बुक होती है, फ्लोरा एक ऐसी बुक होती है बच्चों जिसके अंदर हम क्या करते हैं, जिसके अंदर हम किसी पर्टिकुलर एरिया के अंदर जो प्लांट्स प्रेजेंट हैं उनकी इंफॉर्मेशन, हैबिटेट, डिस्ट्रीब्यूशन, इसकी इंफॉर्मेशन जो है वो लिखी होती है। इंडेक्स होता है, उसकी डिटेल इंफॉर्मेशन होती है, उसे हम बोलते हैं flora. Flora of Delhi J K Maheshwari ने लिखी थी, flora British Indica JD Hooker ने लिखा था। ठीक है, मैनुअल, मैनुअल भी फ्लोरा की तरह बुक है बच्चों, लेकिन क्या होता है इसके अंदर मेनली आइडेंटिफिकेशन फीचर जो है प्लांट्स को के वो लिखे होते हैं, यानी किसी पर्टिकुलर जियोग्राफिकल एरिया में जो प्लांट्स मिलने वाले हैं उनकी इंफॉर्मेशन हमें मैनुअल में भी मिलेगी, बट मैनुअल के अंदर हमें मेनली कौन सा आइडेंटिफिकेशन वाला फीचर ही मिलेगा। ठीक है, ध्यान रखना। तो दोनों में सिमिलरिटी है, बट डिफरेंस क्या कि मेनली आइडेंटिफिकेशन के लिए मैनुअल होता है, स्टार्टिंग में एक जो इंडेक्स है वो जो कंप्लीट लिस्ट है वो दी होती है। जब हम मोनोग्राफ की बात करते हैं तो एक सिंगल टेक्सॉन की इंफॉर्मेशन, चाहे एनिमल का हो चाहे प्लांट का हो, यानी ये दोनों जो है वो किसके लिए हैं, ये दोनों तो प्लांट्स के लिए हैं। जबकि मोनोग्राफ और कैटलॉग जो होते हैं वो किसके लिए होते हैं, वो प्लांट्स एंड एनिमल्स दोनों के लिए होते हैं। ठीक है, और यहां पर क्या होगा, मोनोग्राफ में एक सिंगल टेक्सॉन की डिटेल्ड इंफॉर्मेशन हमें मिलती है, information of one single taxon, animal के लिए या प्लांट के लिए। ऐसे ही कैटलॉग जो है बच्चों उसके अंदर अल्फाबेटिकल ऑर्डर में इंफॉर्मेशन लिखी होती है, यानी ए से जो प्लांट है, फिर बी से जो प्लांट है, फिर सी से, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में उनकी कंप्लीट लिस्ट रहेगी और साथ में उनकी uh, जो ब्रीफ इंफॉर्मेशन है वो हमें लिखी हुई मिलेगी। तो ये क्या होगा, ये प्रिंटेड प्रिंटेड मटेरियल बुक्स वगैरह हो गए। तो ये सारे के सारे जो अभी हमने पढ़े बच्चों, herbarium, botanical garden, zoological park, museum, key, flora, manual, monograph, catalogue, ये सारे क्या है, यही सारे तो टेक्सोनॉमिकल एड्स हैं। ठीक है, तो बच्चों मुझे लग रहा है कि आपको ना ये चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो इसके बाद में बच्चों अब नेक्स्ट चैप्टर जो है उसे हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ते रहिए बच्चों। बाय बाय, मिलते हैं फिर से।